तो माज के दौर में सबसे जादा बात करते हैं about electric vehicles क्योंकि कही ना कहीं हमें मालूम है कि आखे चलके future में यही जो है normal होने वाला है electric vehicles की adoption जो है सबसे जादा होने वाली है लेकिन फिर भी उस चीज़ को 100% होने में अभी थोड़ा सा वक्त है और अगर हम recent past की बात करें तो हमारी सरकार जो है अब flex fuels कार की तरफ भी देख रही है तो flex fuel आखिर क्या है इसके क्या फायदे हैं क्या नुकसान है और यह exactly काम कैसे करता है सबी चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सब्सक्रा दोस्तों मैंना मेरे दिमान आप देख रहे हैं आटो तत्वो स्वागत है आपका आटो टेक के एक बिलकुल नए वीडियो में जैसा कि आपको इसके नाम से ही पदा चलता है flex fuel जो है इसका नेम कहीं न कहीं आता है from flexibility and fuel flexibility का मतलब आपके पास option है दो different kind of fuel को अपने कार में use करने का अब आप कोगे कि यार भाई ये तो वही CNG and petrol वाला या LPG and petrol वाला हिसाब हो क्या well आपका कहना गलत नहीं है बट ये exactly flex fuel नहीं है क्योंकि अगर हम बात करते हैं CNG and petrol या LPG and petrol की तो वो उनको हम कहते हैं by fuel और by fuel और flex fuel में difference यही है कि by fuel वाले जितने भी कार्ज होते हैं उसमें एक particular कार में आपको दो different fuel tanks देखने को मिलते हैं for example अगर आप अपनी CNG कार को ही देखते हैं तो उसमें petrol engine है और petrol के लिए एक अलग से tank है और साथ महीं अब जब CNG है तो CNG के लिए आपको एक अलग tank देखने को मिलता है और वो एक काफी बड़ा visible tank है जो कि आपको अपने boot space में देखने को मिल जाता है लेकिन अगर हम बात करते हैं flexi fuel की तो flex fuel के लिए आपको दो tank की ज़रुरत नहीं है एक ही tank में जो है आपका काम हो जाएगा और उसी एक tank में आप दोनों fuel को डाल सकते है अब flex fuels हमारे market में available नहीं है लेकिन ये बहुत ज़ादा कोई नई technology नहीं है in fact world की जो सबसे पहली mass production car Ford Model T की अगर हम बात करते हैं जिसका निर्मान 1908 में शुरू हुआ था वो भी कहीं न कहीं एक flex fuel कार ही आप कह सकते हैं क्योंकि उसका भी एक model आता था जिसमें आपको adjustable jet setting वाले carburetor मिलते थे तो ये बहुत कोई नया तकनीक नहीं है ये बहुत time से world over available लेकिन अब जो है हमारी सरकार इसके तरफ थोड़ा सा अपना concentration लेके जा रही है और वो दूसरे companies को भी कह रही है कि आप इंडिया में जाव से जादा flex fuel engine स्वारे कार लेके बात करते हैं कि आखिर कौन सा दो fuel होता है इस particular flex fuel कार में अगर हम बात करते हैं तो जो basic fuel होता वो petrol होता ही है इसके साथ या तो ethanol या फिर methanol का combination होता है 2018 तक 60 million cars already world over बेचे जात चुके हैं जो flex fuel के साथ आते हैं जो हाला कि ये सारे countries में भी popular नहीं है लेकिन US, Canada, Brazil, Sweden जैसे countries में ये काफी ज्यादा popular actually में है तो ये चीज आप समझ ले कि ये जो चीज है नहीं बहुत ज़्यादा नया है और नहीं बहुत ज़्यादा uncommon है बड़े बड़े दूसरे countries में जो है ये already available है flex fuels में भी जो सबसे popular fuel है वो है E85 और E85 का मतलब होता है E for ethanol placed flex fuel और 85 का मतलब होता है कि इस particular fuel में आपको 85% ethanol और 15% petrol देखने को मिल जाता है अब इसके different forms भी आते हैं अगर मालो for example इंडिया में कल को ethanol based fuel आ जाता है flex fuel तो E85 जो है वो आपको majorly जहाँ पे बहुत ज़्यादा tropical climate है वहाँ पे आपको E85 देखने को मिल जाएगा लेकिन अगर वही बहुत ज़्यादा हम colder region में चले जाए जो थोड़ी से और ज़्यादा upper northern areas में चले जाए तो वहाँ पे हमें शायद E70 देखने को मिले क्योंकि cold starting problems हो सकती है तो वहाँ पे आपको 70% ethanol और 30% petrol देखने को मिल जाएगा ऐसे ही different type proportions के साथ जो है आपको flexi fields देखने को मिल जाते हैं और as per weather conditions as for जो वहाँ का ambient temperature वगरा है उस तरीके से जो है आपको different types of flexi fields की availability मिलती है वेल देखो सबसे पहला और सबसे major benefit जो है वो है environmental benefit अब petrol और flex fuel को अगर आप देखते हो तो सिर्फ petrol में जो है आपको पता ही है कितना pollution हो जाता है लेकिन वहे flex fuel में जो है आपको harmful greenhouse gases जो है वो कम होते है और साथ में ही जो flex fuel है वो उसकी burning भी petrol से ज्यादा better होती है तो ज्यादा better burning यानि कि कम आपको धुआ मिलेगा और कम धुआ मतलब environment को कम problem अब इसके बाद अगर हम बात करते हैं दूसरे benefit की तो वो है technology benefit जो flex fuel वाले engines होते हैं वो actual petrol engine से थोड़े ज्यादा advance होते हैं क्योंकि वहाँ पे आपको sensors वागर है वो थोड़े और ज़़ज़ा sophisticated थोड़े और ज़़ज़ादा advanced होते हैं यानि कि अगर आप मानलो E85 के जग कि आखिर क्या proportion जो है आया उस तरीके से जो है fuel injector और spark plug का अपना tuning change होता रहेगा तो यह एक kind of advanced feature है और एक फायदा भी है about the flex fuel cars यह जो particular flex fuels है दोस्तों वो बन जाते हैं गन्ने से या कौन से मक्ये के दाने से तो इस वज़़े से यह kind of आप कह सकते हो कि natural resources से ही बन जाते है और crop based fuel यह है आम तोर पे अगर देखा जाए तो हमारा भारत जो है एक agricultural देश है तो यहाँ पे flex fuel बनाने से कही ना कहीं हम थोड़े और ज्यादा आत्मनिर्बर बन जाएंगे क्यूंकि अगर flex fuel car common हो जाते हैं जहाँ पे 85% of fuel है वो ethanol है और ethanol जासा कि मैंने आपको बताया के जाएंगे तो यहाँ पे जो है कम तेल हमें इंपोर्ट कराना पड़ेगा आम तोर के कार को चलाने के लिए लास्टली अगर हम एक और benefit की बात करें तो वो है tax benefit अगर इसको सरकार पुश करेगी तो यहाँ पे साहर सी बात है कुछ tax benefit भी आपको मिल जाए पर्फॉर्मेंस तो पर्फॉर्मेंस को लेके वैसे काफी जादा आपको debate सुनने को मिल जाएगा लेकिन पर्फॉर्मेंस भी जो है कि flex fuel का थोड़ा सा आपको enhance मिल जाता है क्योंकि जैसा कि मैं आपको पहले बताया flex fuel जो है petrol से ज्यादा better तरीके से burn हो जाता है जिसकी बात करते हैं क्योंक आपके कार में कभी flex fuel water contaminated हो गया तो आपके engine में जो है damage हो सकता है तो ये एक disadvantage है पात करते है mileage की तो mileage भी जो है एक kind of question mark है इस particular fuel के साथ कई बार कहा जाता है कि जो mileage है उसमें आपको almost around 30% तक की गिरावट देखने को मिल जाता है कि वैसे अकर आप देखोगे तो flex fuel का octane number है होता है लेकिन जो energy produce करता है जलने के बाद वो थोड़ा सा कम होता है तो उससे होता क्या है कि अगर एक लिटर पेट्रोल को जलाने के बाद एक particular amount of energy produce होती है जिससे कि आपकी कार चल सके वही flex fuel को चलाने से उससे थोड़ी सी कम होगी तो वही particular power आता रहे उसके लिए आपक difference आ सकता है इसके एक और सबसे बड़े disadvantage की वह availability तो जैसा कि मैं आपको बताया हमारे country में CNG की availability के अगर बात करें तो आपको बड़े शहरों में तो CNG available हो जाती है लेकिन अगर हम दूसरे tier 2 या tier 3 cities की बात करें तो वहाँ पे availability का problem है या शायद available नहीं है ऐसा ही कुछ particular problem ज कि आपको flex fuel समझा दूँ और क्यूंकि इस चीज़ के बारे में अब government भी थोड़ा सा ध्यान दे रहे तो मुझे लगा कि शायद आप लोग के लिए यह जानकारी मैदवपूर्ण हो सकती है with that said guys I hope कि आपको यह video पसंद आया आप मुझे नीचे comment section में जरूर बताइए कि अ अगर इस type के cars को market में launch किया जाता है तो क्या आप इस type के cars में अपना hard and money खर्च करेंगे या आपके क्या opinion है about flex fuel नीचे comment section में जरूर बताइए with that said guys I hope कि आपको यह video पसंद आया अगर अच्छा लगा तो प्लीज एक like जरूर करे चैनल पे नाए है तो subscribe कर ले मैं आप से मि अपने अगले वीडियो में जाने से पहले जासाम हम मेशा क्याता हूं always faster and cbs and drive and always wear operative gears and helmet when you're right till then take care good bye and always follow traffic